हेलो फ्रेंड्स आप सभी का अपने एच डीएस ट्यूटोरियल पर स्वागत है इस वीडियों लोग देखिएंग जैसे आर्टी क्लास 7 का इंगलीज का यूनिट 2a का कोशन अंसर किलर है यूनिट 2a का नाम है दा आईज सब्सक्राइब यूनिट 2a के साथ बने रही है और कहीं पर दिखकत कि मुझे कमेंट कर दीजेगा मैं आपके प्रव्लम सब्सक्राइब करने की पूरी कोशिस करूंगा तो चले बढ़ते हैं कोशन अंसर की और देखिए अंसर दा फॉलोइंग कोस्टेंस किलर है फ़र्स नं देहरादून जा रहा था उसके बाद देहरादून के बाद वह मसूरी जाने वाला था क्लर है फिर देखिए सेकेंड नंबर के कोस्टेन है इसको लिखना है देखिए अंसर हो जाएगा मसूरी इज हिली एरिया इन अक्टूबर दे विंटर सीजन फॉल्स दे हिल्स आर कवर्ड विट वाइल्ड देलीज दे सन इज डेलिसियस एंड अट नाइट वन चैन सिट इन फ्रेंट ओफ लोग फायर मोस्ट ओफ द तूरिस्ट हैव गोन एंड द रोड्स आर क्वाइट एंड अल्मोस्ट डेज इसका हिंदी मिनिंग हो जाएगा कि मसूरी एक पहाड़ी एरिया है उसके बाद देखिए इंद उक्टूबर में यहां पर थंड़ा का मौसम रहता है क्लिब रहा है विंटर मतलब थंड़ा का मौसम रहता है तो देखिए पूरा का पहाड़ी वाइल डेलियाज से गिरा हुआ रहता है उसके बाद देखिए नेक्स्ट तो देखिए यहाँ पर सन बहुत ही सुहावना होता है और रात में लोग आग के सामने लकड़ी को जलाकर आग के सामने बैठते हैं उसके बाद देखिए most of the tourists have gone ज्यादतर टूरिस्ट जो रहते हैं वापस आ चुके रहते हैं इसलिए रोड थोड़ा सा सांत सांत रहता है के लिए रोड में सुनापन रहता है फिर देखिए next three number three number question है the renter says you have an interesting face why does he think that it was a safe remark clear है तो देखिए narrator कहता है कि you have an interesting face आपका चेहरा बहुत थी दिल्चस्प है तो लेखक ने ऐसा क्यों कहा ऐसा मतलब क्या सोच कर कहा तो देखिए अंसर हो जाएगा the narrator thought saying about a girl that you have an interesting face it was a safe remark because few girls didn't ya did not like fluttery no other words are so daring according to the narrator और ने लड़की को कहा कि आपका चेहरा बहुत इंट्रेस्टिंग है और यह उनके लिए safe remark था किलर है तो देखिए उसने इसलिए कहा था क्योंकि कुछ लड़कियों को चापलूसी बिल्कूली पसंद नहीं होती है किलर है तो नेर्टर के पास इससे अच्छा word या फिर य नहीं था किलर है फिर देखिए फोर नंबर फोर नंबर के कोशन है सी है डिवीटिफुल आइज बट देवर ओफ नो यूज तू हर किलर है इसकी आँखे संदर थी लेकिन वे उसके लिए किसी काम के नहीं थे किलर है यहां किसकी आँखे के बारे में बात हो हो रहा है किलर है यहां पर किसकी आखों के बारे में बात हो रहा है और जो आखें है वो यूज मतलब उसका कोई काम यहां नहीं है क्यों तो देखिए इसका अंसर हो जाएगा the girls eyes were referred here clear है लड़की का आख के बारे में बात हो रहा है they were of no use to her because she is completely blind for a blind girl the world would be full is of no use clear है कि लड़की की आखों के बारे में बात हो रहा है clear है और वे उनके किसी काम की नहीं है क्योंकि वह पूरी तरह से नेत्रहीन है clear है blind है और beautiful world में blind eyes का कोई काम नहीं है इसे नोट कर लिजे फिर देखिए five number five number के question है do you think that the girl told any lie give region for your answer क्या आपको लगता है कि गर्ल ने कुछ जूट कहा था अपने अंसर का कारण दीजेत इसका अंसर हो जाएगा I don't think so मुझे ऐसा नहीं लगता है she didn't tell any lie वो कुछ भी जूट नहीं बोली थी as the narrator didn't remark anything personal for he was blind and he didn't ask anything more clear है तो देखिए इसका अंसर हो जाएगा कि मुझे नहीं लगता है कि उस लड़की ने जूट कहा था clear है जैसा कि कथाकार ने भी कुछ व्यक्तिगत टिपनी नहीं दी क्योंकि वह अंधात था और उसने कुछ नहीं पूछा clear है फिर हम लोग कुछ एक्स्ट्रा कोशन देखेंगे उससे पहले आपसे रिक्वेश्ट अगर भी तक आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं के तो सब्सक्राइब कर लिजे अब साथ ही बेल एकिन को प्रेस कर दीजे ताकि जब भी मैं नया वीडियो अपलोड करूं आ order of events clear है यहाँ पर जितना भी sentence दिया हुवा है six sentence को पढ़ना है और historic according इसको arrange करना है clear है तो देखिए इधर मैंने mark कर रखा है one two three four five six clear है तो इसी according में आपको answer लिखना है सबसे पहले third number को लिखना है उसके बाद first number को फिर five number को इस तरीके से तो चलिए एक बार में इसको read क इसको पहले लिखना है I had the compartment to myself up to Rohana then a girl got in clear है फिर देखिये second number है are you going all the way to Dehra I asked clear है फिर देखिये third में इसको लिखना है I turned from window and faced the girl and for a while we sat in silence clear है फिर देखिये इसके बाद आपको लिखना है four number का इसको the girl got up and collected her things clear है फिर देखिये next fifth number she was standing very close to me clear है फिर देखिये last six there was some confusion in the doorway